Hello viewers, Unboxing India में आप सबका स्वागत है और मैं हूं इमरान। आज मेरे पास यहाँ पे जो स्मार्टफोन है वो है Vivo Y3s। जी हाँ, इसी Vivo Y3s को इस वीडियो में करेंगे Unboxing और इस स्मार्टफोन की हम honest review रखेंगे। और बॉक्स कुछ इस तरीके से यहाँ पे देख सकते हो नजर आ रहा है और बॉक्स के पीछे मेंशन किया गया है डिवाइस के बारे में, जैसे कि 5000 मिली एम्पियर का बैटरी, इसके अलावा 6.5 इंचेस का एक लार्ज स्क्रीन, इसके अलावा ट्रेंडी डिजाइन के साथ ये डिवाइस है। और डिवाइस जो है वो पैरल व्हाइट कलर में है। और सबसे पहले चलिए इसी Vivo Y3s smartphone को हम Unboxing यहाँ पे करते हैं। जैसे ही Unboxing करते हैं यहाँ पे एक सेक्शन देखने को मिलता है और इसी सेक्शन के अंदर क्या कुछ दिया गया है यहाँ पे देख सकते हो। यहाँ पे एक बढ़िया सा ट्रांसपेरेंट केस कवर, इसके अलावा डॉक्यूमेंटेशन है और ये रहा Vivo Y3s smartphone. जी हाँ, पैरल व्हाइट कलर में। बाकी कंटेंट्स देखा जाए तो यहाँ पे एक एडॉप्टर है, इसका जो आउटपुट है वो 5 वोल्ट एंड 2 एम्पियर का एडॉप्टर, इसका माइक्रो यूएसबी केबल। और ये रहा डिवाइस Vivo Y3s। जी हाँ, एक न्यूली लॉन्च प्रोडक्ट है Vivo की तरफ से और बढ़िया लुक्स, शानदार डिजाइन के साथ ये स्मार्टफोन देखने को मिल रहा है। सिंगल रियर कैमरा के साथ ये डिवाइस है। इसके अलावा एलईडी फ्लैश बैक बॉडी में लगा हुआ है। Vivo का ब्रांडिंग और ग्लॉसीनेस डिजाइन बैक बॉडी में दिया गया है और पैरल व्हाइट कलर में डिवाइस बहुत ही बढ़िया लग रहा है। डिवाइस की जो बैक बॉडी है वो पॉलीकार्बोनेट का बैक बॉडी है। फिजिकल ओवरव्यू के ऊपर बात करूँ तो इस साइड में volume up and down button है, पावर बटन दिया गया है, नीचे की तरफ speaker grill, micro USB port है, microphone and 3.5 mm audio jack लगा हुआ है। आ, इसके अलावा डिवाइस की हम इस साइड से देखा जाए तो यहाँ पे सिम ट्रे है, ऊपर की तरफ कुछ भी नहीं है, नीट एंड क्लीन है। तो डिज़ाइन के मामले में काफ़ी अच्छा डिवाइस है, बढ़िया लुक्स है, कलर भी पैरल व्हाइट कलर में बहुत ही ज़्यादा आकर्षक डिवाइस लग रहा है। डिवाइस का वेट 190 ग्राम है और 8.4 mm थिकनेस है। और इसी स्मार्टफोन की हम बात करें डिस्प्ले के ऊपर तो I P S L C D का उपयोग किया गया है। 6.51 इंचेस का एक लार्ज स्क्रीन यहाँ पे देखने को मिल रहा है। एच डी प्लस रिजोल्यूशन है, सेवन ट्वेंटी इंटू सिक्सटीन हंड्रेड का पिक्सल्स है, टू सेवेंटी पी पी आई है, ट्वेंटी टू नाइन का एस्पेक्ट रेशियो है। इसके अलावा डिवाइस के रैम के ऊपर बात करूँ तो डिवाइस में रैम टू जी बी है and thirty two G B internal storage है। और इसी स्मार्टफोन में एंड्रॉइड वर्जन 11 दिया गया है। जी हाँ, एंड्रॉइड वर्जन 11 है और यहाँ पे फनटच ऑपरेटिंग सिस्टम, जो Vivo का फनटच ऑपरेटिंग सिस्टम 11 इस्तेमाल किया गया है। इसके अलावा इसी स्मार्टफोन की चिपसेट जो प्रोसेसर है वो मीडियाटेक की तरफ से है। MediaTek Helio P thirty five octa core processor है, ट्वेल्व एन एम फैब्रिकेशन में two point three gigahertz clock speed के साथ में ये ऑक्टा कोर प्रोसेसर है। यानी डिवाइस की प्रोसेसर जो दिया गया है प्राइस पॉइंट पे काफ़ी अच्छा है, खराब नहीं है, ठीक ठाक परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा GPU power V R G eight three two zero G P U दिया गया है। इसी स्मार्टफोन में फिंगरप्रिंट स्कैनर नहीं है। जी हाँ, फेस अनलॉक का सिर्फ आप इस्तेमाल कर सकते हो, यहाँ पे फिंगरप्रिंट स्कैनर नहीं दिया गया है इस स्मार्टफोन में। इसके अलावा इसी स्मार्टफोन में फाइव थाउजेंड मिली एम्पियर का बैटरी दिया गया है, साथ में यहाँ पे टेन वाट चार्जिंग सपोर्ट दिया गया है।
और इसी स्मार्टफोन की हम बात करें कैमरा Specifications के ऊपर, तो इस स्मार्टफोन में दिया गया है थर्टीन मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा अपर्चर एफ टू के साथ में और डिवाइस में 5 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है अपर्चर एफ वन पॉइंट एट के साथ में, यानी single rear camera back body में दिया गया है और एट मेगा फाइव मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है। और इसी Vivo Y3s smartphone की प्राइस जो इंडिया में रखा गया है और वो है nine thousand four hundred and ninety rupees, यानी ऑलमोस्ट नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का डिवाइस है। तो 9500 के डिवाइस के हिसाब से ओवरऑल डिवाइस काफ़ी बढ़िया है, लेकिन डिवाइस में काफ़ी कुछ कमियां भी दिया गया है। जैसे कि डिवाइस में यहाँ पे सिंगल रियर कैमरा दिया गया है, कम से कम यहाँ पे डुअल रियर कैमरा होना चाहिए था। फिंगरप्रिंट स्कैनर 9500 में आपको नहीं मिल रहा है और 9500 में आपको सिर्फ टू जी बी रैम मिल रहा है। तो प्राइस पॉइंट के हिसाब से डिवाइस में बहुत ही ज़्यादा इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है, लेकिन ऑफलाइन मार्केट के हिसाब से डिवाइस के प्राइस कम से कम 8000 के आसपास होना चाहिए था, लेकिन डिवाइस का प्राइस है 9500। तो मेरे ख्याल से 9500 के डिवाइस के हिसाब से बहुत ही ज़्यादा ओवर प्राइस है। बाकी अगर आप खरीदना चाहते हो तो ऑफलाइन ऑनलाइन कहीं से भी इस स्मार्टफोन को परचेज कर सकते हो। तो यही दोस्तों Vivo Y3s smartphone की Unboxing और इस स्मार्टफोन के बारे में उम्मीद है आप सबको वीडियो जरूर पसंद आएगा। तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही guys, bye bye, take care and जय हिंद।